नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं सेल की। निन्यानवे पॉइंट दो का स्टॉक हो चुका है और एक परसेंट की रैली यहाँ पर आई है। इक्कीस मिलियन शेयर्स आज के दिन में ट्रेड हुए हैं। मार्केट एक भारी गिरावट के बाद दो दिनों की रिकवरी पैटर्न बना रहा है। ऑलमोस्ट आज का बाजार थोड़ा साइडवेज जरूर रहा है बट ठीक रहा है। आज की बात जहां तक करें तो वॉल्यूम ठीक रहा है, वो खरीदारी हुई है थोड़ी बहुत यहाँ पे एंड मेनली खरीदारी इस समय डी I I की तरफ से आ रही है, तो वो आपको जानना पड़ेगा। बात करेंगे इस वीडियो में सेल में एक लंबी गिरावट, हंड्रेड के नीचे का ब्रेकडाउन यहाँ पर हो चुका है ऑलरेडी। क्या आपको यहाँ पर वेट करना चाहिए? शॉर्ट टर्म पुल बैक जो आ रहा है यहाँ पे उसके साथ एग्जिट करना है स्टॉक में। और दूसरी चीज ये है कि खबरें क्या है आपके पास सेल को लेकर के, बाजार को लेकर के या गवर्नमेंट स्कीम्स को लेकर के, क्या कहीं पर कोई पॉजिटिविटी दिखाई देती है? And believe me there is positivity in the market. तो बात करेंगे उसके बारे में यहाँ पे। चलिए शुरू करते हैं, बट उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड फिर that bell icon ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जहां तक सेल की बात है, एक अच्छी कंपनी है, बहुत बढ़िया स्टॉक है आपके सामने। और लास्ट टाइम भी मैंने आपको बोला था कि मार्केट में थोड़ा शॉर्ट फॉलिंग जरूर है, शॉर्ट कवरिंग जरूर देखने को मिल रही है। यहाँ पे बिकवाली है मार्केट में और बिकवाली मोस्टली जो है वो आपके सामने एफ I I की तरफ से आ रही है। एफ I I यहाँ पे माल डंप कर रहे हैं, डी I I ने थोड़ी खरीदारी की है कल के बाजार में। अगर बात करें पंद्रह फरवरी को चौवालीस सौ करोड़ के आसपास का माल यहाँ पे खरीदारी में रखा है उन लोगों ने, बहुत अच्छी बात है। मुझे लगता है कि डी I I अगर मार्केट को संभालते हैं थोड़ा बहुत, साइडवेज का ही मार्केट सही, बट होप रहेगी बाजार में कि ठीक है मार्केट में इस समय थोड़ा सा बल मिल रहा है, स्ट्रेंथ है यहाँ पर मार्केट में। अभी के लिए अगर आप बाजार की बात करो, बाजार आपके एक जो सपोर्ट लेवल था, एक सपोर्ट जोन जो था, जो एक रेंज बना चुका है मार्केट, उसके बीच में ही है। अभी भी कोई बहुत बड़ी गिरावट या बहुत बड़ी रैली की संभावना मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा आपको। सोलह सात सौ सोलह आठ सौ के आसपास का निचले लेवल पर सपोर्ट लेवल है, अठारह चार सौ का ऊपरी साइड पर है। साइडवेज का बाजार है, दो दिनों से एक ठीक ठाक रिकवरी पैटर्न बना है और गिरावट की संभावना अभी भी है और उछाल की संभावना अभी भी है। मेरे कहने का मतलब है कि न्यूट्रल मार्केट रहने वाला है, साइडवेज का बाजार रहेगा। मैंने आपको पहले भी बोला था कि मार्केट थोड़ा बहुत, मान लीजिए अभी सत्रह तीन सौ का सोलह सात सौ के बीच में छह सौ पॉइंट का गैप है, तो जिस दिन भी वो दो सौ तीन सौ पॉइंट डंप होगा, नीचे जाएगा बाजार, उस दिन ही पैनिक मोमेंटम स्टार्ट हो जाएगा। यही देख करके चलना है कि मार्केट क्या अपना रेंज ब्रेक डाउन कर रहा है, क्या सत्रह सोलह सात सौ सोलह आठ सौ के नीचे यहाँ पे निकल रहा है। अगर ऐसा है if yes, तो यहाँ पे पैनिक होने की जरूरत है, अदरवाइज do not worry. आपके पास चाहे सेल हो, भेल हो या प्राइवेट कंपनी हो, सरकारी कंपनी हो, एन बी एफ सी हो, आप होल्ड करो। If the fundamentals are good, आपको यहाँ पे लंबे समय में अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। And that's what I am conveying you कि मार्केट में अगर आपने निवेश किया हुआ इस समय पे, तो मार्केट में वोलेटिलिटी आने ही आनी है। रीजन क्या है उसके पीछे बहुत सारे हैं, बट इस समय अगर आप बात करो अपने स्टॉक्स की, अपने पोजीशंस की, तो होल्ड करने की ही जो एक स्ट्रेटजी है उसको फॉलो करना बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। अच्छा, जहां तक खबरों की बात, देखो मैंने खबरें आपको पहले भी दिखाई थी, तीन बड़ी रीजन है हमारे सामने।
पहला रीजन था कि रशिया यूक्रेन का प्रॉब्लम चल रहा था वहां पे, और उसकी वजह से रशियन इन्वेजन की वजह से वहां पे तेलों के दाम भी लगातार तेजी से बढ़े थे, साथ में ही इन्फ्लेशन का डर भी था। तो ब्रेंट के दाम बढ़ेंगे तो फिर आप देखो कि मेटल इंडस्ट्री है आपके सामने, मेटल इंडस्ट्री में प्रॉब्लम रहती है अगर ब्रेंट के दाम बढ़ते हैं तो। ये पहला रीजन था जिसकी वजह से सेल में या किसी दूसरे मेटल कंपनी में गिरावट की संभावना बन रही थी। दूसरा रीजन क्या था भैया? दूसरा रीजन है आपके सामने रशिया यूक्रेन, क्योंकि अगर वो लड़ाई करते हैं तो वर्ल्ड लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर आपके लिए मार्केट जो है वो थोड़ा सप्रेस हो जाता है। डिमांड डिमांड का वहां पे चक्कर ही छोड़ दो आप इस समय पे। मार्केट, ग्लोबल मार्केट को अगर आप बात करते हो, ग्लोबल मार्केट बहुत बुरी तरह से सप्रेस होता है और ऐसे में डिमांड तो छोड़ो आप, प्राइसेस में बहुत वोलेटिलिटी देखने को मिलती है। और यही कारण है कि अगर इस तरह का वॉर लाइक सिचुएशन बनता है तो कंपनीज थोड़ा सा अपने आप को दूर ही रखती हैं अपने प्रोडक्शन को बढ़ाने से। आप देख लो ओपेक को, लास्ट टाइम दो बार लॉकडाउन लगा, ओपेक कंट्रीज ने अभी तक अपना प्रोडक्शन नहीं बढ़ाया है तेलों का, और तेलों का प्रोडक्शन नहीं बढ़ा है, that's the reason कि इस समय तेलों की जो डिमांड है वो बढ़ गई और सप्लाई कम है और प्राइसेस में तेजी देखने को मिल रही है। वही चीज की मैं बात कर रहा हूँ। अगर मार्केट में, ग्लोबल मार्केट में कुछ भी वोलेटिलिटी देखने को मिलती है, कुछ भी डिसरप्शन वहां पर होता है, तो इस तरह की चीज है कि मार्केट में गिरावट या एफ I I की बिकवाली देखने को मिलेगी ही मिलेगी। तो दो तीन रीजन है जो आपको लेकर के चल रहे हैं हाथ में कि मार्केट में अगर कुछ हो रहा है, आप सबसे पहले उठकर देखो कि ग्लोबल लेवल पर रशिया यूक्रेन का क्या चल रहा है, दूसरा ब्रेंट का क्या चल रहा है, तीसरा कि कहीं यू एस तो नहीं भड़का रहा है, और चौथी चीज की ग्लोबल मार्केट का क्या हो रहा है। Global market in the sense, क्या यूरोपियन स्टॉक मार्केट आपके ऊपर जा रहे हैं, क्या एशियन बाजार आपका ऊपर जा रहा है, क्या अमेरिकन मार्केट आपका ऊपर जा रहा है। अगर तो नहीं जा रहा है तो फिर प्रॉब्लम नहीं है आपके सामने, आपका मार्केट थोड़ा बहुत एक दो परसेंट गिरावट में आता भी है, do not worry about that, do not panic, अपनी पोजीशंस को होल्ड करके रखो, बेचने की बहुत जल्दीबाजी नहीं करनी है यहाँ पे, ठीक है। अब जहां तक सेल की बात है, सेल में इस समय अगर आप देखो तो वॉल्यूम नहीं है। आज का भी अगर आप वॉल्यूम की बात करते हो, इक्कीस बाईस मिलियन शेयर्स के आसपास आज ट्रेड हुए हैं, देखिए बहुत अच्छा वॉल्यूम नहीं है, निन्यानवे रुपीज के आसपास के स्टॉक है आपके सामने, बट बाईस मिलियन शेयर्स आज का ट्रेड होना बहुत लो वॉल्यूम है। हालांकि मैं मानूंगा कि आज का दिन भी कुछ ऐसा नहीं रहा है कि मंडे वगैरह होता है तो वॉल्यूम तगड़ा आता है। वेडनेसडे की बात करें तो वेडनेसडे को वॉल्यूम थोड़ा कम ही रहता है, बाजार का भी और किसी पर्टिकुलर स्टॉक का भी। तो ओवरऑल अगर आप बात करते हैं सेल में क्या स्ट्रेटजी लेकर के चले, होल्ड करो अपनी पोजीशंस को। पहला जो टारगेट होना चाहिए आपका एक सौ चौदह एक सौ पंद्रह के आसपास का रखो। Second target must be around one forty one forty five के आसपास का। खरीदारी करनी है या नहीं? बिल्कुल खरीदारी करके चलो, कोई दो राय नहीं कि स्टॉक में एक अच्छी रिकवरी पैटर्न यहाँ से बनेगा। अच्छा, एक और चीज है कि अगर आप खरीदारी करते हो तो शॉर्ट टर्म के लिए मत जाना, शॉर्ट टर्म बहुत रिस्की हो सकता है इस पॉइंट ऑफ टाइम पर जब बाजार में इतनी वोलेटिलिटी है। नो वन नोज कि यू एस क्या चाह रहा है, नो वन नोज कि रशिया क्या चाह रहा है, और यूक्रेन बचाव में है, बचाव की मुद्रा में है इस समय पे, तो यूक्रेन को दोष देना बेकार है। बट यस, यूएस यूएस और यूक्रेन मतलब रशिया मिलकर के दोनों यूक्रेन को खींचातानी में लगे हुए हैं, तो ऐसे में बेहतर यही है टू प्ले सेफ। अब प्ले सेफ करने का मेरा मतलब है कि शॉर्ट टर्म के लिए नहीं जाना, ऐसा नहीं कि you start avoiding the market. नहीं, बिल्कुल आप खरीदारी करो, बिल्कुल आप निवेश करो मार्केट में, बिल्कुल आप पैसा बनाओगे यहाँ पे, बट थोड़ा सा लंबा लेकर के चलो। आपका जो टाइम फ्रेम होना चाहिए, टाइम ग्रो गोल होना चाहिए, वो थोड़ा सा लंबा लेकर के चलो। अभी तक आपके लिए कोविड नाइनटीन था, उसके बाद अब यहाँ पे रशिया यूक्रेन आ गया, ब्रेंट आ गया, एक ना एक प्रॉब्लम आती रहेगी। अगर आप अवॉइड करना स्टार्ट कर दोगे in order to play safe, आप मार्केट में एंटर ही नहीं कर पाओगे। एंड बिलीव मी, वो सिचुएशन वर्स्ट हो जाती है। आपने पैसा लगाया, आप बैठे हो, थोड़ा लॉस हुआ, आप बैठे हो, होल्ड किया है अपनी पोजीशंस को, थोड़ा टाइम स्पेंड किया आपने, एक महीना, दो महीने, तीन महीने, आपको बहुत अच्छा मुनाफा मिलेगा ही मिलेगा। तीन महीने में बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट के आसपास का भी आपको प्रॉफिट मिलता है, that's awesome. ठीक है, तो वो लेकर के चलो। अभी भी खरीदारी करने की मेरी इसमें सलाह रहेगी आपको, बशर्ते कि आप थोड़ा लंबा टाइम फ्रेम लेकर के चलो और कॉशियसली बाय करो, अग्रेसिव नहीं जाना है। यानी कि एक ही साथ बहुत सारा पैसा नहीं लगाना है, थोड़ा पैसा लगाओ, वेट करो, स्टॉक ऊपर जाता है और पैसा लगाओ यहाँ पे। जैसे जैसे मार्केट रिकवर करता है, सेल रिकवर करता है, खरीदारी बढ़ाते रहो। ठीक है, खरीदारी करने की यहाँ पर सलाह रहेगी। जहां तक फंडामेंटल्स की बात है, देखो फंडामेंटल कंपनी के अच्छे हैं। और एक और चीज थी कि मैंने आपको डिविडेंड की बात बताई थी, नौ फरवरी क्वार्टरली रिजल्ट था, आ, उसके बाद अब यहाँ पे डिविडेंड अनाउंसमेंट की भी बहुत खबरें आ चुकी। अभी की अगर आप बात करो, देखो स्टॉक अच्छा है, कंपनी अच्छी है और डिविडेंड अनाउंसमेंट भी है, तो उसके साथ ही यहाँ पे मेरी राय रहेगी कि अगर आप खरीदारी करते हो तो अग्रेसिव फिर भी नहीं जाना है ना। जस्ट because की कंपनी डिविडेंड अनाउंस कर रही है, that doesn't matter, that doesn't mean कि आप यहाँ पे बहुत जल्दी से बाय करना स्टार्ट करो, नहीं यार अपन तो डिविडेंड में कमा लेंगे, डिविडेंड में पैसा उठा लेंगे, नहीं, ऐसा नहीं करना है। ठीक है, बाकी खरीदारी करो, मार्केट को लेकर के ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है, पैनिक नहीं करना है। यहाँ पे मार्केट अभी भी फॉलिंग स्टेज में नहीं है, आपका न्यूट्रल ही है। जैसा मैंने आपको रेंज डिफाइन किया है यहाँ पे, जब तक ये रेंज ब्रेकडाउन नहीं करते तब तक के लिए कम से कम मार्केट को एक साइडवेज का ही रखो, तब तक के लिए मार्केट में रिलीविंग फैक्टर लेकर के चलो कि ठीक है यार मार्केट में थोड़ी बहुत गिरावट है, बट that's fine कि मार्केट का नॉर्मल मार्केट साइकिल चल रहा है, तो वो लेकर के चलना है। बाकी जहां तक डेटा पॉइंट्स की बात है, F I I D I I are in the red zone, क्योंकि मेरा मानना है कि डी I I के ऊपर आप भरोसा नहीं कर सकते हो, but still if they are trying to handle the market, I would say कि देखो अभी के लिए कम से कम आपको डी I I पे थोड़ा सा मार्केट के ऊपर लेकर के चलना है कि ठीक है खरीदारी धीरे धीरे करते हैं, अगर हमारा पैसा लगा है, they have also invested in the market, तो अगर हमारा लॉस होता है they are making losses also, तो ठीक है, तो तो अगर उनका लॉस होगा तो they will try to handle the market. और ऐसे में थोड़ी सी कॉशियसली खरीदारी करके चलो। निचले लेवल पे अगर स्टॉक मिल रहा है, अंडर वैल्यूड मिल रहा है, बिल्कुल गो फॉर it, bye करो। बाकी लास्ट कॉल मस्ट बी क्या है आपकी स्ट्रेटजी स्टॉक को लेकर के, प्लीज कमेंट करके शेयर करना। And yes please comment below अगर कुछ पूछना हो तो। Thank you.